बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति शनि का राशि परिवर्तन। जी हां, शनि का राशि परिवर्तन परिवर्तन 2022। जी हां, विशेष एपिसोड है ये और इस एपिसोड में हम राशि अनुसार आपको बता रहे हैं इस सीरीज के अंतर्गत कि शनि का राशि परिवर्तन क्या लाएगा आपके जीवन पर प्रभाव, क्या आपके जीवन पर असर डालेगा। आइए आज की राशि के बारे में जानते हैं, विषय के बारे में जानते हैं। मित्रों, आज हम बात करेंगे शनि के राशि परिवर्तन में कन्या राशि के बारे में और जानेंगे 2022 में शनि का राशि परिवर्तन क्या डालेगा कन्या राशि पर असर। देखिए, कन्या राशि के लिए शनि पांचवें और छठे भाव का काम करता है, ज्ञान का स्वामी भी है और आयु, रोगों का स्वामी है, रोग व्याधि पीड़ा शत्रु का भी स्वामी है। साल 2022 में कन्या राशि के लिए 1 जनवरी से लेके 29 अप्रैल तक और फिर 12 जुलाई से लेके 31 दिसंबर तक शनि का गोचर पांचवें स्थान पर रहेगा और शनि की दृष्टि जिसमें विष होता है, तो शनि की दृष्टि का प्रभाव आपके सातवें, ग्यारहवें और दूसरे भाव पर रहेगा। साल 2022 में शनि का प्रभाव जो है 29 अप्रैल से लेकर 12 जुलाई के बीच में आपके छठे भाव में रहेगा, यानी कि शनि छठे भाव में गोचर करेंगे, जिसके कारण शनि की दृष्टि का प्रभाव आपके आठवें, बारहवें और तीसरे भाव में रहेगा। तो दोस्तों, तीन फेज में शनि का राशि परिवर्तन है। पहला 1 जनवरी से 29 अप्रैल, फिर 12 जुलाई से, फिर 29 अप्रैल से लेकर 12 जुलाई, फिर 12 जुलाई से लेकर 31 दिसंबर। तो तीनों फेजेस में जानते हैं शनि आपके जीवन पर क्या प्रभाव डालेंगे। आइए जानते हैं, इस बारे में विशेष बात करेंगे। देखिए, साल 2022 में 1 जनवरी से 29 अप्रैल के बीच में पांचवें भाव में गोचर करेंगे shani dev आपके कन्या राशि वालों। तो उससे क्या होगा, संघर्ष करने की भावना हर चुनौती का सामना करने में आपको सक्षम बनाएगी। बहुत कोशिशों के बावजूद भी दैनिक लाभ में कमी महसूस करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय थोड़ा सा प्रतिकूल रहने जा रहा है। छात्रों को पढ़ाई में बाधाओं का सामना करना पड़ेगा। पढ़ाई लिखाई में छात्रों की एकाग्रता भंग होने से परफॉर्मेंस में यानी कि प्रदर्शन में कमी आएगी। प्रेम जीवन में मनमुटाव की स्थिति रहेगी। संतान के इच्छुक जो दंपत्ति हैं उनको थोड़ा सा और इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि शनि का काम ही होता है चीज़ों को डिले कर देना। मंद पिपलाद कहते हैं शनि को। आदमी को तड़पाता है बहुत, उसका काम ही यही है, धीरे धीरे धीरे। वो गाना भी है ना, धीरे धीरे से। तो ये धीरे धीरे से ही फंक्शन होता है। दूसरे फेज की बात करते हैं। साल 2022 में 29 अप्रैल से लेके 12 जुलाई तक शनि आपके छठे भाव में गोचर करेंगे और शनि के लिए छठा भाव बहुत शानदार कहलाता है, बहुत शानदार। और इसके कारण क्या होगा? देखिए, कठिन परिश्रम से कामकाज में सफलता मिलेगी। ये नौकरी का भाव भी है छठा। कारोबार में अच्छे मौके मिलने की संभावना भी है। नौकरीशुदा लोगों के लिए समय बहुत अनुकूल है। इस राशि के जो वकील और चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं उनको बड़ी सफलता मिलती हुई दिखाई देती है। निरंतर प्रयासों से दफ्तर में वेतन वृद्धि के भी योग बनेंगे। प्रशासनिक नौकरी की तैयारी में जुटे छात्रों के लिए समय फायदेमंद रहेगा। नौकरी में बदलाव के सकारात्मक परिणाम भी मिलेंगे। बात करते हैं तीसरे फेज की। तीसरा फेज है 12 जुलाई से लेकर 31 दिसंबर तक। इस समय पे शनि वापस आपके पांचवें भाव में आ जाएंगे। क्या होगा आपके जीवन पर प्रभाव? आर्थिक लाभ के लिहाज से समय बहुत फायदेमंद साबित होगा, क्योंकि इस समय पे शनि उल्टा चल रहा है। संतान की अच्छी तरह से देखभाल करें, ध्यान दें उन पर। संतान को स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अटके हुए धन को सफलतापूर्वक निकालने में सक्षम रहेंगे आप। अप्रतिशित अप्रत्याशित लाभ मिलने के योग भी नजर आते हैं। बिना किसी परेशानी के ऋण जो है, यानी कि अगर आप कर्जा लेने के इच्छुक हैं आप, तो वो आसानी से मिलेगा, स्वीकृत हो जाएगा। प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में जुटे छात्रों का प्रदर्शन बेहतर रहेगा। अब समय है विशेष उपाय का। कन्या राशि वालों ध्यान से नोट कर लीजिए क्या करें। देखिए, शनि आपके पांचवें भाव का स्वामी है, पेट का स्वामी है, तो नाभि पर सरसों का तेल लगाएं, सारी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। कल आपसे बात करेंगे तुला राशि के बारे में, जुड़े रहिएगा। तो दोस्तों, आज के विशेष एपिसोड में बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी दूसरी राशि को लेकर, और हम आपको बताएंगे शनि का राशि परिवर्तन आपके जीवन में क्या प्रभाव लेके आ रहा है, क्या असर डाल रहा है आपके जीवन पर। तो कल आपसे मुलाकात होती है शनि का राशि परिवर्तन 2022 स्पेशल एपिसोड में। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।